जै जोहार नमस्कार तैनिक 36 कर चैनल देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ अभी जीत कुमार और करते हैं आज की खबरों की सुरुवात सबसे पहली बड़ी खबर के साथ इससे पहले 36 गर से अगर आप और देखना चाहते रोजाना 36 गर के समाचार तो चैनल को जरूर अप लॉंच हो चुका है 108 गावों में फ्री वाइफाई के लिए अब एमो यू पर हस्ताक्षर भी हुआ है मुखिमंतरी भूपेस बगेल बस्तर और कांकेल जिले के दोरे पर हैं जहां उन्होंने 173 करोड 44 लाग से अधिक लाकत के नवासी विकासकरव का लोकार पर और स लन्यास किया इसके साथ ही कहा है कि 17 अक्तूबर को किसान्याय योजना की तीसरी किस्त जारी होगी 435 ग्रामिर सचिवालय का सुभारम भी किया कया तैकारिक्रम के अनुसार सीम बगेल जग्दलपूर के मादन देश्वरी एरपोर्ट पहुचे जहां से सबसे पहले सीम दन असमाज के लोगों से इन्होंने मुलाकात की 1775 चलने वाले विश्व प्रसिद्ध बस्तर दसहरा में बाहर रहनी की रस्म अदाइगी के दूसरी दिन मुरिया दरबार का आयोजन किया जाता है पेट्रोल पंपो पर अब नहीं पहुच पा रहा है पेट्रोल भारत पेट्रोलियम के 2500 से भी अधिक टैंकर मालिकों की हर्टाल अब भी जारी कमपनी से नहीं बनी कोई बात अब CM से मिलने वाले हैं दरसल पूरे प्रदेश के भारत पेट्रोलियम के पेट्रोल पंपों पर पेट्रोल नहीं पहुच पा रहा है हालकी हिंदुस्टान पेट्रोलियम लिरायंस के पेट्रोल पम्प का विकल्प होने की वज़र से परिशानी उतनी अधिक नहीं है मगर टैंकर मालिकों का दावा है कि उनसे जुड़े हचारों परिवार के सामने रोजी रोटी का संकट आन पड़ा है दरसल BPCL और पेट्रोल टैंकर मालिकों के बीच चल रहे विवात की वज़र से 3 अक्तूबर से हर्टाल चल रही है अब इस मामले में एक नया मोरा चुका है पेट्रोल टैंकर मालिकों की बात कई बार कमपनी से होई बगर कोई हल नहीं निकल पाया है अब पेट्रोल टैंकर एसोसियेशन के पदारी कारियों ने मुख्यमंत्री भूपेस बगेल से मिलकर इस मामले में दखल देने की मांग की और इसका मन बना लिया है 36 गर पेट्रोलियम टैंकर मालिक एसोसियेशन के अध्यक्ष विनोध उपाध्याय के मुताबिक जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं हो जाती तब तक हर्ताल यो ही चलती आ रहेगी ऐसे बात करे तो टेंकर एसोसियेशन अज्यक्ष विनोध उबाध्याय के मताबिक बीबी सीयल ने नए टेंडर में टेंकरों से पेट्रोल लाने और ले जाने का काम वर्तमान रेट से 30% कम कर दिया है जिससे टेंकर मालिकों को नुकसान उठाना पड़ेगा और बढ़ते डी प्रदेश में पहली बार दसवी बारवी के मेधावियों को अनोखी तरीके से सम्मानित किया जाएगा आठ अक्तूबर को सुभा आठ बजे से मेधावी चात्रों को हेलिकाप्टर से राइट मिलने वाली है और हेलिकाप्टर में साथ सीठ होने के कारण केवल साथ विंत्य प्रदेश में पहली हेलिकाप्टर की सेर एक समय पर कर पाएंगे इसलिए सभी 125 मेधावियों को सेर कराने के लिए हेलिकाप्टर को 18 बार उड़ाना पड़ेगा मेधावियों के अभिभावकों से मार्मेक सिक्षा मंदल ने हस्ताक्षर युक्त सहमती पत्र मांग ली है ल जाने की सेर्ट संकर नगर में सभी मेधावियों पुछात्र पहुच गये हैं इसके लावा 9 अक्टूबर की साम 4 बजे मुख्यमंत्री निवास में मेधावियों का सम्मान समाहरों रखा गया है लेप्टॉप की रासी इनके खाते में ट्रांसफर करी जाएगी दरसल इस य लाग पत भरे जाने हैं और सभी भरतियां प्रमोशन अगले अप्रेल 2023 तक पूरे कर लिए जाएंगे इंडियर रेलवे अगले पांच महीने के भीतर यानि अप्रेल 2023 से पहले पूरे देश में प्रमोशन और नई नियुक्तियों से 3 लाग से अधिक पत को भरने जा रहा ह जिसमें तक्रीबन 1,52,000 नई भरतियां होनी प्रिस्तावित है बिलासपूर जोन यानि तक्रीबन 36 कर में ही रेलवे में लोगों को 7,000 नई नवकरियां मिलने वाली हैं कुछ अर्सा पहले इंडियान रेलवे ने बिलासपूर समय तेजभर कि सभी जोन से रिक्ट पदों क जानकारी मागी थी और अब इसके बाद सभी जोन को प्रमोशन और नियुक्तियों की पूरी प्रक्रिया मिसन मोड में करने तथा अगले पांच महा में पूरा करने का निर्देश जारी किया है भरति के लिए सारेरिक परिक्षाण, दस्तावेजों का वेरिफिकेशन और श राइपूर में बच्चा चोरी का हल्ला मचा हुआ है जहाँ पर आप वीडियो के मारधम से देख सकते हैं, दस बच्चे महिला लेकर के घूम रही थी, लोग पकड़कर ले गए थाने, एसेसपी ने इसके लिए अलर चारी कर दिया है 36 गड़के कई हिस्सों से बच्चा चोर गिरों सक्री होने की खबर आ रही है, दो दिन पहले ही भिलाई में इसी सक्वे भीड ने सादों पर जानलेवा हमला किया था, अब ये बवाल राइपूर पहुच चुका है, दरसल दो पहर गोल बाजार थाने के बाहर गहमा गहमी पता चला कि यहां एक महिला को भीड बच्चा चोर समझ कर लेकर रख गया गई, और राइपूर के SSP प्रसांत अगरवाल ने सभी थानों को चौकनना रहने का अलर्ट दिया है, इसी तरह की अफवाहों के बारे में भी उन्होंने जानकारी दी है, जानकारी के मुताबिक एक महिला कुछ बच्चो को लेकर बाजार में घुम रही थी, और लोगों को सक हुआ तो महिला को घेर लिया गया, महिला के साथ देख रहे बच्चे महिला से मेल नहीं खा रहे थे, और बाजार में मौजूद लोगों को लगा कि ये उनकी रिस्तिदार तो नहीं हो सकती, जाहिजा लिहाजा यहाँ पर महिला को भीर ने पकड़ लिया और बाजार में हंगामा मचा, फॉरन पुलिस को ख़वर दी गई और पुलिस महिला को बच्चो समेथ ठाने लेकर पहुच गई बच्चा चोरी के सक में साध्वो को पीटने वाले चार लोग गरिफतार हुए है, 35 अभी लापता है, 5000 रुपए नहीं देने पर अब बच्चा चोरी की अफवाह पहला दी गई थी, सराप पीने के लिए यहाँ पर जो युवक है वो पैसे मांग रहे थे दरसल 36 गड की दूरिजले से खवर है, जहाँ पर बच्चा चोरी के सक में साध्वो की बेरहमी से पिटाई कर दी गई थी, जिसका जो न्यूज है वो हमने कवर किया था बीत दिन की न्यूज में और ऐसे में हमने आपको बताया था, आरोपियों में योगेंद्रु साहु उर्फ छोटू, सत्त नाराय चक्रधारी, भूबेंद्र वर्मा, उर्फ कानहा, सिदेंडरो महतो सामिल है और ऐसे में 35 संदिग्धों की तलास अभी की जा रही है, गटना की सचाई जानने के लिए टीम ग्राउंड जीरो पर पहुँची तो जहां लोगों ने आरोपियों को पहचानने से इनकार कर दिया, लेकिन सभी का कहना था कि साध्वों को बेरहमी से मारा गया, बच्चा चोरी करने का आरोप बेहत गलत है, विलाई के चरोदा इलाके में जहां यहां पूरी घटना हुई, वहां मौझूद एक सक्स ने पहचानना बताने की सर्थ पर पूर 1200 खिलाडियों को यहां पर प्रतिभा दिखाने का मौका मिलेगा, द्वितिय अंतर 23, राष्टी ए अटलेटिक्स प्रतियोगिता 29 से लेकर 31 अक्टूबर तक बिलासपुर में आयोजीत करी जाएगी, बहतराई के बी यार यादव एटलेटिक्स स्टेडियम में खेल समारो में साविल होने विभिन राज्यो यूनियन ट्रेटरी विभिन खेल तसा संगो सहित जो भी 45 थंसान से लगभग 1100 खिलाडी, कोच, प्रसिक्षक और खेल अधिकारी भी इसमें सिर्कत करेंगे, आयोजन की तयारियों के लिए कलेक्टर सौरफ कुमार की अध्यक्षता में जिला एटलेटिक संग सहित विभिन खेल संगो और जिला इस्तरी अधिकारियों की संवत बैठक बीते दिन सभाकक्ष में संपन हुई और इसमें विभिन संगो वा अधिकारियों की जिम्मेदारी सौप दी गई है बैठक में सर्व संबती से कलेक्टर सौरफ कुमार को आयोजन समीती का अध्यक्ष नौपदस नगर निगम आयोगत कृनाल दुदावत को नोडल अधिकारी बना दिया गया है महादेव ओनलाइन सट्टा का कनेक्षन बड़ा खुलाचा हुआ है बिलासपूर के कोटा में बन कमरे में यहाँ पर सट्टे बाजी चलती थी 20 से 30 करोड रुपए का ट्रांजेक्षन पकड़ाया गया है दरसल दुर्ग पुलिस ओनलीन सट्टा के खिलाफ लगातार कारिवाही कर रहा है जगदलपूर और छिन्वारा के बाद अब बिलासपूर के कोटा छेतर से एक ब्रांच का पर्दा फास हुआ है पुलिस ने यहाँ से 4 आरूपियों को गरफतार किया है इनसे करोडो रूपय के आरूपियों के पास ते 26 मोबाइल, दो लैप्टाप, दो ब्राडबेंड और दो लैप्टाप चार्जर सेहिं 24 एटीम कार्ड, 23 चेकबुक, 3 पासबुक और 10 मोबाइल से बरामत किये है दूर्ग S.P. डॉक्टर अभिसेक पल्लाओ के मुताबिक, दूर्ग जिले में महादेव एप, रेडडी अन्ना और अन्ने ऑनलिन सट्टा एप का जाल 3G से फैल रहा है और इस पर लगाम लगाने के लिए दूर्ग S.P. ने S.P. सिटी संजैस रूम उप पुलिस अधिक छक नगर सिद्धिकी के देत्टु तुमें एक विसेश टीम का गठन किया है CM भुपेस पगिल का अनोखा अंदाज देखने को मिला मुर्या दर्बार में मुख्यमंतरी ने बजाया बस्तर का परंपरिक मुणदा बाज़ा तालिया बजाते दिखे सहांसत दीपक बैट 36 करके मुख्यमंतरी पूपेस पखेल बीते दिन बस्तर दोरे के दोरान मुरिया दरबार में सामिल हुए उन्होंने आदिवासी संस्कृती को करीब से देखा इस दोरान मुख्यमंतरी ने ग्रामिलों के साथ मिलकर बस्तर का प्रसिद्ध मुंडा वाजा पजाया सांसत दीबग बैस ताली बजाते दिखे वही बस्तर की पारंपरिक वेस्पूसर धारण किये विभिन जनजाती के लोगों ने मुख्यमंत्री का पारंपरिक अंदाज में स्वागत किया दरसल बस्तर दसहरे में बाहर रहनी रस्म के दूसरे दिन मुर्या दरबार का आयोजन हुआ जग्दलपूर के सिरहासर भवन में आयोजित इस कारिक्रम में मुख्यमंत्री ने सिर्कत की पट्टा हस्तांतर नेमिति करण योजना को लेकर खबर 1000 से ज़्यादा प्रकरण अब भी लंबित निगम से जमीन का रिकॉर्ड गाया अब खसरा नमबर नहीं होने की वज़े से लीज अटका और अब आराई से सर्वे करवा रहा है प्रसासन दरसल सहर के बहुत से पट्टाधारी धाई साल से नजूल पट्टे की जमीन पर स्वामित्व के लिए भटक रहे हैं जबकि उन्होंने सभी कागजी औप्चारिकताएं पूरी कर ली हैं कई लोगोंने अनम्तिम गर्णा के अनुसार दे रासी भी जमा कर दी है और यह रास चार से लेकर पांच लाक रोपे तक है बताया जाता है कि साड़ा कारेकाल के जमीन से जुड़ा रिकॉर्ड जो यहां पर निगम है वहां से गायब हो चुका है इसका खाम्याजा अब लोगों को भूगतना पर रहा है खस्त्रा नंबर चिनित नहीं हो पाने के कारण लोग कोरोना की वज़े से पिछले तीन साल यानी साल 2020 से लेकर साल 2022 तक विस्विद्याले समिच सभी राज की विस्विद्यालियों के सबद जो भी कॉलेज हैं इनकी वार्सिक और सिमेश्टर परिक्षाएं ऑनलाइन हुई इनमें छात्रों ने घर से ही परिक्षा दी और इन त परिक्षा केंद्रों में जाकर पर्चे लिखने होंगे नैस सतर 2023 के लिए एडमिशन की प्रक्रिया पूरी होगी गही है और पीजी में समेश्टर सिस्टम होता है मुआबजे के लिए आंदोलन लगातार किया जा रहा है एडसमेटा और सिलगेर गोली कान में मारे गए आदिवासियों के लिए लगातार न्याय की मांग करे हैं ये आदिवासी आंदोलन को साल पूरे होने को हैं हजारो ग्रामिड एक वाफिस से जुद गए आदिवासियों के लिए मुआबजे और न्याय की मांग को लेकर सुरू हुए बुर्जी आंदोलन को एक साल पूरे हो गए हैं और इस पीच हजारो ग्रामिड बुर्जी में एकत्रित होकर समाहरो पूर्वक वर्सगाट मना रहे हैं उलेकनी है कि दो दिवसियों मूल वासी बचाव अमंच के बैनर तले आयोजित किये गए वर्षगाट समाहरो के बीच मूल वासी बचाव मंच के संभागी अध्यक्ष रगु मोद्यम ने अपनी मांगों को लेकर जानकारी साजा की रोट के लिए सड़क पर उतरे 23 गाउं के लोग हाईवे पर किया चक्का जाम जंग कर हुई नारेबाजी नौ दिनों से धरना दे रहे थे दरसल धमतरी में बात करें तो जरजर सड़क की मरमत कराने की मांगों लेकर लोग अब सड़क पर उतर आए हैं यहां 23 गाउं के लोगों ने नगरी सिहावा स्टेट हाईवे पर चक्का जाम कर दिया इस दुरान जबकर नारेबाजी भी हुई लोगों का कहना था कि जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं होती तब तक हम सड़क से नहीं उठेंगे दरसल कोलियारी खरेगा और दोनार जोरा तराई सड़क पूरी तरीके से जरजर हो गई है और इसी को सुधरवाने की मांग को लेकर कोलियारी दरी समेट 23 गाउं के लोग लंबे समय से हर्टाल कर रहे हैं 75 दिनों तक चलने वाले विश्व प्रसिद बस्तर दसहरा की सभी रस्में अपने आप में महत्पूर हैं लेकिन एक रस्म ऐसी है जिसमें ग्रामीड राजा को सजा देते हैं इस रस्म का नाम है भीतर रहनी और बाहर रहनी बीती साम को बाहर रहनी की रस्म देराथ तक चल चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजेगा